नमस्कार साथियों, मैं doctor Shantanu, Ratanveer Nature Cure Centre and Taramati Wellness and Yoga Institute Bidada Kutch से आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर हमारी योगाभ्यास सीरीज की दूसरी कड़ी में हम digestive health के ऊपर योगा प्रैक्टिसेस के बारे में समझाएंगे और demonstrate करेंगे।
पहला अभ्यास स्ट्रेट लेग रेजिंग यानी कि उत्थान पाद आसन। दोनों पैरों को मिलाइए, हाथों की हथेलियां हिप्स के बगल में ज़मीन पर रखिए। श्वास अंदर लेते हुए राइट लेग, दाहिना पैर ऊपर उठाइए बिना घुटने से मोड़े। कोशिश करें कि जितना ऊपर तक उठा सकें 90 डिग्री एंगल तक ऊपर, और फिर श्वास छोड़ते हुए पैर नीचे। श्वास अंदर लेते हुए लेफ्ट लेग इनहेल ऊपर उठाइए, जितना हो सके ऊपर तक रखें, और श्वास छोड़ते हुए नीचे। एक बार फिर से अभ्यास, दाहिना पैर राइट लेग इनहेल ऊपर, यहीं पर रोक कर रखें, जहां तक आप उठा सकें सहूलियत से उठा करके रखें। मन में काउंट करें 5 4 3 2 1, श्वास छोड़ते हुए पैर नीचे। दूसरा पैर इनहेल ऊपर उठाएं, श्वास जारी रहे लेकिन पैर को ऊपर उठा करके रखें। काउंट करें 5 4 3 2 1, श्वास छोड़ते हुए नीचे। अगला अभ्यास इसी उत्थित पाद आसन का वेरिएशन है, डायनेमिक वेरिएशन। श्वास अंदर लेते हुए राइट लेग अप, बिना घुटने से मोड़े, श्वास छोड़ते हुए नीचे। श्वास अंदर लेते हुए लेफ्ट लेग अप, श्वास छोड़ते हुए नीचे। Inhale right up, exhale right down. Inhale left up, exhale left down. Inhale right up, exhale down. Inhale up, exhale down. एक बार फिर से इनहेल अप, एक्सहेल डाउन। श्वास अंदर लेते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस अभ्यास को हम 5 बार कम से कम करेंगे और ज़रूरत पड़ने पर अपनी क्षमता के अनुसार इस अभ्यास को बढ़ा सकते हैं। अगला अभ्यास उत्थित पाद आसन यानी कि straight leg raising with both legs. दोनों पैरों को घुटने से मोड़िए, अब एक पैर ऊपर उठा लीजिए, अप सीधा, अप स्ट्रेट 90 डिग्री। बाद में दूसरा पैर भी ऊपर उठाएं, अप स्ट्रेट 90 डिग्री। इस, इस तरह से जब हम अपने पैरों को एक एक करके ऊपर उठाते हैं तो हमारे कमर पर अनावश्यक दबाव नहीं पड़ता। रुके रहें, मन में काउंट करें, ब्रीदिंग नॉर्मल चलती रहे, श्वास सामान्य गति से चलती रहे। 5, 4, 3, 2, 1। एक एक करके पैरों को घुटने से मोड़िए और ज़मीन पे रखें। पैर सीधा करें एंड रिलैक्स। दोनों पैरों के साथ उत्थित पाद आसन करते समय हम अपने पैरों को 90 डिग्री एंगल पर, 45 डिग्री एंगल पर और 30 डिग्री एंगल पर भी उठा करके कर सकते हैं। अब अगले अभ्यास में हम 45 डिग्री एंगल पर अपने पैरों को उठाएंगे। दोनों पैरों को घुटने से मोड़िए। अब राइट लेग को 45 डिग्री एंगल पर ऊपर उठाएं। बाद में लेफ्ट लेग भी 45 डिग्री एंगल पर दूसरे पैर के साथ पहुंचा दें। यहां रोक कर रखें, श्वास सामान्य चले, काउंटिंग होने देंगे। 5, 4, 3, 2, 1। एक एक करके पैरों को नीचे रखें, पैर सीधा कीजिए एंड रिलैक्स। अभ्यास के अगले क्रम में दोनों पैरों को 30 डिग्री एंगल पर हमें उठाना है। दोनों पैर घुटने से मोड़िए। अब राइट लेग 30 डिग्री एंगल पर ऊपर उठाएं और बाद में लेफ्ट लेग भी 30 डिग्री एंगल पर उठाएं। श्वास सामान्य चलती रहे। काउंटिंग करेंगे 5, 4, 3, 2, 1। एक एक करके पैर मोड़ करके ज़मीन पे रखें, पैर सीधा करें और शिथिल हो जाने दें, रिलैक्स। अगला अभ्यास चक्र पाद आसन। राइट लेग को ऊपर उठाएं 45 डिग्री एंगल पर और लंबा गोल सर्कल बनाएंगे अपने पैर से, एक वर्चुअल सर्कल। पहले क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 5 से 8 बार, फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 5 से 8 बार। श्वास सामान्य चलती रहे और पेट की मांसपेशियों पर ध्यान बना रहे, थाइस की मांसपेशियों पर ध्यान बना रहे। चेंज करेंगे लेग को, पैर नीचे रखें, लेफ्ट लेग ऊपर, लंबा गोल सर्कल।
ये अभ्यास करने से हमारा हिप एरिया, हिप जॉइंट का मोबिलाइजेशन बढ़िया होता है और हिप की एक्सरसाइज होती है, फ्रंट कंपार्टमेंट ऑफ थाई की एक्सरसाइज होती है और एब्डोमेन की एक्सरसाइज होती है। इससे हमारे डाइजेस्टिव फंक्शंस भी इम्प्रूव होते हैं। पैर नीचे रखें और रिलैक्स। अगला अभ्यास पाद संचालन। राइट लेग को ऊपर उठाइए और अपने पैर से, एक पैर से साइकिल चलाना है। पाद संचालन मतलब साइकिलिंग। साइकिल चलाएं एक लेग से, श्वास सामान्य चलती रहे और फिर पैर नीचे रखें। दूसरे पैर से साइकिल चलाएंगे, साइकिलिंग करेंगे। हिप के साथ साथ नी जॉइंट को भी ये मजबूती देता है और एब्डोमेन के अंदर flatulence, gastric trouble, digestive system को मजबूत करता है। रख दें। इसके बाद हम जैसे साइकिल चलाते हैं वैसे ही एक के बाद एक दोनों पैरों से साइकिलिंग शुरू करेंगे। पहले एक पैर साइकिल, फिर दूसरा, एक के बाद एक। Very good. कोशिश करना है कि पैर जितना स्ट्रेट कर ले जाएं उतना अच्छा। जितना बढ़िया पैर को स्ट्रेट करेंगे आगे की तरफ, उतना अच्छा एब्डोमेन पर एक्सरसाइज का इफेक्ट आता है। इस अभ्यास से घुटने के दर्द में भी फ़ायदा होता है। पैरों को नीचे रखें, जितनी हो सके अपनी क्षमता 8, 10, 15, 20 बार इसका अभ्यास किया जा सकता है। अगला अभ्यास पवन मुक्तासन। पहले करेंगे अर्ध पवन मुक्तासन, हाफ विंड रिलीजिंग पोज। पैरों को मिलाइए, हाथों को कमर के बगल में ज़मीन पर रखें। राइट लेग को घुटने से मोड़िए और अपने हाथों से अपने राइट लेग के नी घुटनों को पकड़ लीजिए। अपने राइट नी को खींच करके छाती के पास आने दें। श्वास को छोड़ते हुए अपनी गर्दन को ऊपर उठाइए और अपना नाक अपने घुटने के पास ले जाने की कोशिश करें। इस जगह पर सामान्य श्वास चलती रहे और आपका लेफ्ट लेग सीधा बना रहना चाहिए। गर्दन को नीचे रखिए, पैर सीधा करें, हाथ जमीन पर, दूसरा पैर मोड़िए, हाथ से लेफ्ट लेग का घुटना नी पकड़िए, खींच करके घुटना छाती के पास आने दें और श्वास छोड़ते हुए गर्दन को ऊपर उठाएं। श्वास अंदर लेते हुए अपने गर्दन को नीचे रखें, पैर को सीधा करें।
ये अर्ध पवन मुक्तासन था। अब करेंगे पूर्ण पवन मुक्तासन। दोनों पैर घुटने से मोड़िए, हाथों से अपने घुटनों को इम्ब्रेस करेंगे। अपने हाथों को अपने घुटनों के पार ले जाते हुए एम्ब्रेस करें और अपने घुटनों को खींच के छाती के पास आने दीजिए। श्वास छोड़ते हुए गर्दन को ऊपर उठाइए और दोनों घुटनों के बीच में अपनी नाक को पहुंचाने की कोशिश करें। जो अपने नाक को घुटने तक न पहुंचा पाएं, जहां तक पहुंचें वहीं पर पहुंच करके रुके रहें। श्वास सामान्य गति से चलती रहे और फिर गर्दन को नीचे रखें। पैर सीधा कीजिए एंड रिलैक्स। अगला अभ्यास जो पेट के लिए बहुत ही सहायक है, साथ में कमर दर्द में भी बहुत सहायक होता है, उसका नाम है सुप्त उदर कर्षण आसन, यानी कि स्लीपिंग एब्डोमिनल स्ट्रेच पोज। दोनों पैर घुटने से मोड़िए, हाथों को अपने गर्दन के पीछे ले जाएं और हथेलियों को आपस में मिला करके गर्दन के नीचे रख लीजिए। ये मुड़े हुए पैर जो घुटने से आपस में मिले हुए हैं, इनको हम ड्रॉप करेंगे लेफ्ट हैंड साइड की तरफ और गर्दन को राइट साइड में घुमाएंगे। इस पोजीशन में रहते हुए अपने पेट में श्वास के साथ फूलना और पिचकना महसूस करेंगे। हर श्वास के साथ आपका पेट फूलेगा और पिचकेगा। धीरे से पैरों को ऊपर लेके आएं, गर्दन को सीधा करें और दूसरी तरफ हम झुक जाएंगे, यानी कि राइट राइट हैंड साइड की तरफ में अपने पैरों को ड्रॉप करें, गर्दन को लेफ्ट साइड में घुमा दें। श्वास सामान्य गति से चलती रहे और पेट का फूलना और पिचकना जारी रहे। अपने पैरों को लेकर के आएंगे, हाथों को बाहर निकालेंगे, पैर सीधा करेंगे एंड रिलैक्स। अगला अभ्यास है शव उदर कर्षणासन, यानी कि यूनिवर्सल स्पाइनल ट्विस्ट। ये अभ्यास कमर दर्द में बहुत ही आश्चर्यजनक तरीके से लाभ देने वाला और पेट की मूवमेंट्स को बहुत ही अच्छे तरीके से इम्प्रोवाइज करने वाला है। पैरों को मिलाइए, दोनों हाथों को कमर के बगल में ज़मीन पर रखें। अब राइट लेग, दाहिना पैर घुटने से मोड़िए, दाहिने पैर का पंजा बाएं पैर के घुटने के ऊपर रख दीजिए।
अपना बायां हाथ यानी कि लेफ्ट लेफ्ट हैंड से अपने राइट नी को पकड़िए और अपने राइट नी को लेफ्ट साइड ऑफ बॉडी की तरफ, शरीर के बाएं तरफ खींचना शुरू करें और घुटना ज़मीन की तरफ ड्रॉप होने दीजिए। गर्दन को सीधा ही रखें और आपका दाहिना हाथ मजबूती से ज़मीन पर बना रहे। कोशिश होनी चाहिए कि आपका राइट नी ज़मीन के ज़्यादा से ज़्यादा तक पास पहुंचे। शुरुआत में नहीं भी होता है ज़मीन के पास तक तो कोई बात नहीं, धीरे-धीरे अभ्यास करते हुए फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगा। श्वास अंदर लेते हुए पैर को ऊपर ले आइए, लेफ्ट हैंड रिलीज करें, पैर सीधा कीजिए और दूसरे पैर से अभ्यास करेंगे। सेम अभ्यास, लेफ्ट लेग घुटने से मोड़िए, राइट नी के ऊपर लेफ्ट लेग का पंजा रखें, राइट हैंड से लेफ्ट नी को पकड़िए और खींचते हुए right hand side of body की तरफ ले आएं। ज़मीन के पास तक नी को पहुंचने दीजिए, शरीर को ढीला छोड़िए, ग्रेविटी को अपना काम करने दीजिए, ग्रेविटी को खिंचाव लेके आने दीजिए। गर्दन को सीधा रखें छत की तरफ देखते हुए। श्वास दो या तीन बार लीजिए, पेट को फूलने और पिचकने दीजिए। फिर पैर ऊपर, पैर सीधा करें, रिलैक्स। अगला अभ्यास है नौकासन। नौकासन करने के लिए हाथों की हथेलियां अपने थाइस पर रखिए। श्वास अंदर लेते हुए अपने पैरों को एक-एक करके ऊपर उठाइए 30 डिग्री के एंगल तक। अब श्वास छोड़ते हुए अपनी गर्दन को ऊपर उठाइए, अपने शोल्डर्स को ऊपर उठने दीजिए और हाथों को भी ऊपर उठाइए। हिप के ऊपर शरीर का बैलेंस बना करके रुके रहना है। ये बहुत ही अच्छा आसन है हमारे गैस्ट्रिक ट्रबल्स को ठीक करने के लिए और नाभि के संचालन को ठीक करने के लिए। वापस आएंगे रिवर्स मैनर में, पहले गर्दन नीचे, हाथ थाइस पर, पैर नीचे, रिलैक्स।
Digestive health system के लिए अभ्यासों की श्रृंखला यहीं हम समाप्त करते हैं। Thank you, नमस्कार।